नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का PathFinder पर। सो भारत के लिए एक बहुत ही अच्छी खबर सामने आ रही है। दुनिया का पहला जो रिपोजिटरी है brain डिसऑर्डर्स को लेकर, उसको भारत के अंदर बनाया गया है। इस रिपोजिटरी का नाम है SWADESH. आप यहां पे देख सकते हैं the statesman की ये न्यूज है, DBT and NBRC develop world's first multimodal brain imaging data and analytics. Basically एक बिग डेटा का सॉफ्टवेयर यहां पे क्रिएट किया गया है जिसकी मदद से ये लोग brain डिसऑर्डर्स को लेकर जो डेटा है उसको इकट्ठा करेंगे और उसको इस तरीके से पेश करेंगे कि उस डेटा को और अच्छे तरीके से समझा जाए, यानी कि डेटा की सिंप्लीफिकेशन होने वाली है। एक बहुत ही बड़े सैंपल स्पेस की डेटा को इकट्ठा किया जाएगा और कई सारे सॉफ्टवेयर की मदद से उस डेटा को अंडरस्टैंड करने के आसान तरीके यहां पर दिखाए जाएंगे। आप ये भी देख सकते हैं, Swadesh is going to host a repository of big data on the brain disorders. जानेंगे इसके बारे में, इसकी क्या-क्या विशेषताएं हैं, डीबीटी एनबीआरसी के बारे में भी दो-दो चीज जानेंगे। चलिए शुरू करते हैं दोस्तों मेरे साथ। मेरा नाम है अनिरुद्ध। इस लेक्चर की पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं यहां पर दिए गए टेलीग्राम चैनल के माध्यम से। इसके अलावा आप लोग जुड़ सकते हैं using this particular handle on the Unacademy app as well. Right, so as you can see, DBT और एनबीआरसी ने मिलकर के इस पर्टिकुलर प्रोजेक्ट को यहां पर अंजाम दिया है जिसका नाम है SWADESH. SWADESH क्या चीज है? It is a unique brain initiative focusing on certified neuro imaging, neurochemical, neuropsychological data and analytics which are made accessible to researchers for the management of the brain disorders. यानी कि इसमें आपके कई सारे डेटा, यानी कि न्यूरो इमेजिंग के, यानी कि brain की इमेजेस आपने ली, उसको इकट्ठा किया, न्यूरोकेमिकल के डिसऑर्डर्स होते हैं, उसके बाद उसको इकट्ठा किया, न्यूरोसाइकोलॉजिकल डेटा होता है, उन सभी चीजों को इकट्ठा किया, सिंपल तरीके से पेश किया और उस डेटा को रिसर्चर्स के लिए एक्सेसिबल कराया है, सो that आगे जाकर के जो brain डिसऑर्डर्स हैं उनको हम लोग बेहतर तरीके से मैनेज कर सकें। एनबीआरसी की बात मैं करूं आपसे तो ये एक ऑटोनॉमस गवर्नमेंट इंस्टीट्यूट है जिसकी एस्टैब्लिशमेंट आज से कई साल पहले हुई थी और ये इसकी जो लोकेशन है इसको थोड़ा ध्यान रख लीजिएगा, ये गुड़गांव डिस्ट्रिक्ट के अंदर आने वाला जो मानेसर का टाउन है वहां पर आपको देखने को मिल जाता है। SWADESH की खास बात यह है कि ये पहला large scale multi modal neuro imaging database है design specifically for the Indian population with big data architecture and analytics for various disease categories under the one platform. ये बेसिकली आपका पहला large scale multi modal imaging platform है जो कि खास रूप से इंडियन पॉपुलेशन के लिए बनाया गया है बिग डेटा आर्किटेक्चर की मदद से। ये वाला आपके सामने जो फोटो है इसको थोड़ा ध्यान से देखिएगा। नॉर्मली अगर आप लोग बिग डेटा को पढ़ते हैं with respect to science and tech तो क्या होता है, पहले डेटा की एक्विजिशन होती है, उसके बाद बिग डेटा का मैनेजमेंट होता है और उसके analytics के लिए कुछ फ्रेमवर्क तैयार किया जाता है।
वो पर्टिकुलर फ्रेमवर्क से उस डेटा को पास करवाने के, के बाद बेसिकली आपके लिए जो फाइनल डेटा है उसको यहाँ पर पेश करवाया जाता है। आप देख सकते हैं न्यूरो इमेजिंग बिग डेटा आपके सामने कि कोई इंसान हेल्दी है या फिर कोई इसमें साथ में कोई न्यूरो डेवलपमेंट डिसऑर्डर्स है या कोई और डिसऑर्डर है या न्यूरो जनरेटिव डिसऑर्डर है या न्यूरो साइकेट्रिक डिजीज डिसऑर्डर्स है, इन सबको इकट्ठा किया। उसके बाद डेटा एक्यूमुलेशन क्वालिटी चेक किए, एक्सट्रैक्शन करी, क्लीनिंग करी, ठीक है, उसकी मॉडलिंग एनालिसिस करी, उसकी इंटरप्रिटेशन करी और फाइनली उसको विजुअलाइजेशन के लिए सामने पेश करवा दिया गया है। ये आपका मोटा मोटा फ्रेमवर्क है जिसके आधार पर SWADESH यहाँ पे काम करता है। इसका उद्घाटन दोस्तों डॉक्टर जितेंद्र सिंह के द्वारा किया गया था, जो कि फिलहाल यूनियन मिनिस्टर ऑफ स्टेट हैं for the ministry of science and technology, और इसका उद्घाटन हाल ही में पिछले फ्राइडे के दिन ही किया गया था। नाउ इसका जो मेन पर्पस है वो बेसिकली ऑल्जाइमर्स डिजीज हुई, पार्किंसंस डिजीज हुई, प्रियॉन्स डिजीज हुई, आपने कई सारे नाम सुने होंगे। देन मल्टीपल लेटरल स्क्लेरोसिस होता है, मल्टीपल स्क्लेरोसिस होता है, उसके बाद एएलएस सिंड्रोम होते हैं। इन सारे के सारे जो सिंड्रोम्स हैं इनको समझने के लिए बेहतर तरीके से इनके जो है अनुसंधान में हेल्प करवाने के लिए ये वाले सॉफ्टवेयर को यहाँ पे लाया गया है। आप देख सकते हैं Swadesh has proposed a big data architecture which manages and analyzes the six modules, जिनका नाम क्या है, न्यूरो डिजेनरेटिव, ठीक है, आपके डिसऑर्डर्स जिसमें आपके ऑल्जाइमर्स आ गया, देन एमसीआई आ गया, देन पार्किंसन डिजीज आ गया, उसके बाद न्यूरोसाइकेट्रिक आपके disorders which include schizophrenia and the bipolar disorder, then we have the neuro developmental disorders which includes the autism and the epilepsy, then we have the COVID nineteen से जुड़े हुए disorders, then other disorders and then the healthy subjects. तो ये आपका बिग डेटा का आर्किटेक्चर है। इसके इस्तेमाल से कुल मिला के छह मॉड्यूल्स में इसको बांटा गया है। समझ आई बात? SWADESH को यहाँ पे सपोर्ट मिला है from the Java based workflow environment and Python, यानी कि ऑब्वियसली कुछ कुछ ना कुछ लैंग्वेज तो होने ही वाली थी जो कि यहाँ पे सपोर्ट करेगी, तो वो जावा बेस्ड वर्कफ्लो एनवायरनमेंट और पाइथन है जो कि यहाँ पे सपोर्ट कर रही है। ठीक है, ये आपका पूरा का पूरा स्टोरेज सिस्टम के द्वारा भी बैक किया गया है, जिसमें आपको quality control, data analysis reports, data backups के सारे के सारे प्रावधान दिए जा रहे हैं। अगर हम अभी तक बात करें तो SWADESH के अंदर डेटा आपको देखने को मिल जाता है 500 ऑल्जाइमर्स पेशेंट्स का और आपके एमसीआई पेशेंट्स का, और साथ में 70 पीडी। ये एडी, एमसीआई, पीडी क्या चीजें हैं ये आप यहाँ पे देख सकते हैं। AD is Alzheimer's disease, PD is Parkinson's disease and MCI is mild cognitive impairment diseases. इसके साथ ही में इसमें 600 हेल्दी इंडिविजुअल्स का डेटा भी इंक्लूड किया गया है और 800 हेल्दी यंग इंडिविजुअल्स का डेटा भी कंट्रोल ग्रुप के अंदर इंक्लूड किया गया है, सो दैट उसके संदर्भ में समझ सकें कि बेसिकली इनका डेटा और उनके डेटा में क्या फर्क हमें देखने को मिलता है। इसके अंदर काफी सारे क्लिनिकल रिसर्च टूल्स को ऐड किया गया है। ये वैसे इनकी डेप्थ में जाना आवश्यक नहीं है, लेकिन हमारे यूपीएससी पॉइंट ऑफ व्यू से इनके नामों को देख लीजिए कि एक गौरी है, दूसरा एनआईएनएस स्टैट है, उसके बाद कल्पना है, then we have Prateek and finally STIM है। इसमें ये चारों के चारों आप लोग खुद से पढ़ सकते हैं, लेकिन एसटीआईएम के बारे में आपको बोलना चाहूंगा। बेसिकली इसके अंदर एक पैराडाइम डिजाइन सिस्टम है, प्रेजेंटेशन सिस्टम है, real time participant response collection system है।
जो कि यहाँ पे एड ऑन किया गया है। बेसिकली जैसे हम न्यूरो इमेजिंग की बात करते हैं, आपने एमआरआई करवाई तो डेटा को यहाँ पे अपलोड किया जाता है, ठीक है। brain एक्टिविटी की आपने कुछ मैपिंग करवाई है, वो सारे के सारे डेटा को आप यहाँ पे अपलोड करते हैं। ये इस तरह के टूल्स हैं जो कि उसकी इवैल्यूएशन करवाने में आपको हेल्प करवाते हैं। क्लिनिकल इवैल्यूएशन हुई, अलग अलग तरह की वेरियस brain डिसऑर्डर्स हैं, उनकी यहाँ पे आपने टेस्टिंग करवाई, ये सब चीजें आपको यहाँ पे देखने को मिल जाती हैं। यहाँ पर जो डॉक्टर मंडल की टीम है डीबीटी एनबीआरसी में, उन्होंने एक जो है भरत के नाम से लॉन्च किया है, बिग डेटा एनालिटिकल मॉडल है for early diagnostic biomarkers of AD. ये भी काफी इंटरेस्टिंग चीज है कि अगर आप लोग किसी प्रकार का कोई सिग्नल ढूंढ रहे हैं, कोई मार्कर ढूंढ रहे हैं ऑल्जाइमर्स डिजीज के लिए, तो उन्होंने एक ऐसा मॉडल तैयार कर लिया है इन ऑर्डर टू अंडरस्टैंड अगर किसी में कोई अर्ली ऑनसेट हो रहा है ऑल्जाइमर्स डिजीज का, उसको समझने के लिए। इसमें जो पूरा का पूरा डिजाइन है, ये काफी अच्छी बात यह है कि ये Hadoop based big data framework है। और ये हडूप बेस्ड होने का फायदा क्या है कि हडूप आपका एक ओपन सोर्स प्लेटफॉर्म है जो कि एमआरआई, एमआरएस और अलग-अलग न्यूरोसाइकोलॉजिकल टेस्ट कोर्स को इंटीग्रेट करते हुए सब आपका डेटा इकट्ठा करते हुए फिर आपको बताता है कि जी हाँ, क्या आपके अंदर कोई बायोमार्कर अवेलेबल है या फिर नहीं है। ठीक है, ये ऐसा माना जा रहा है कि आगे जाके और बीमारियों के लिए भी इस चीज को एक्सटेंड एक्सपैंड किया जा रहा है। ऑब्वियसली इस पूरी चीज के चलते डॉक्टर राजेश गोखले जो कि सेक्रेटरी हैं डिपार्टमेंट के, इन्होंने एनबीआरसी को कॉन्ग्रेचुलेट किया कहते हुए कि brain is a complex organ and detailed functionality in health and diseases remains to be fully recognised. Databases like SWADESH should be useful in conducting multimodal brain studies to understand Alzheimer's disease and several neurobiological disorders. जाते जाते आपको बता दूं, डीबीटी बेसिकली आपका एमओएसटी के अंडर काम करता है, ठीक है, ministry of science and technology के अंडर ही काम करता है और ये प्रमोट करता है, इंप्रूव करता है बायोटेक development in India. और एनबीआरसी जो है आपको बता चुका हूं, India का एक लौता इंस्टीट्यूट है dedicated to neuroscience research and education, और ये आपकी लोकेशन आपको बता चुका हूं गुड़गांव के मानेसर के टाउन में आपको देखने को मिल जाता है। सो डेफिनेटली काफी अच्छी खबर सामने आई है रिगार्डिंग SWADESH. हमने कुछ इसको थोड़ा सा ब्रेक डाउन करने की कोशिश करी है, बहुत डेप्थ में आपसे सवाल नहीं पूछा जाएगा, लेकिन मोटा मोटा जो आपसे सवाल पूछा जा सकता है उसको लेकर हमने यहाँ पे कवरेज कर ली है। दोस्तों फिलहाल के लिए वीडियो में इतना ही। जाने से पहले बताना चाहूंगा कि हम लोग आपके लिए स्पेशल सीरीज रन कर रहे हैं जिसमें आपको जुड़ना बिल्कुल नहीं भूलना। 27 नवंबर को दोपहर 4 बजे क्लास होने वाली है, इसमें जुड़ना बिल्कुल नहीं भूलना। साथ ही में आपको मेगा कॉम्बैट में हिस्सा लेना है using my referral code ANIUPSC in order to get the various scholarships offered by Unacademy. और इसके अलावा नए ऑफर्स Unacademy आपके लिए लेकर आया है जिसमें आप लोग ANIUPSC कोड से 10% के डिस्काउंट के साथ साथ पच्चीस सौ रुपए का और डिस्काउंट ले सकते हैं। इसमें आपको ये फायदे मिलेंगे, मेरी पर्सनल गाइडेंस, व्हाट्सएप ग्रुप में एडिशन 20 बुक्स आपके घर तक पहुंचाई जाएंगी, साथ ही में टेस्ट सीरीज भी आपको अवेलेबल करवाई जाएगी। इसके साथ में आपको ये वाले बैचेस अवेलेबल करवाए जा रहे हैं, मेरे द्वारा भी आपको ये वाली ऑफरिंग्स अवेलेबल करवाई जाएंगी। On that note I take your leave. Thank you for listening, stay tuned and stay safe.